हाय स्टूडेंट्स, आज के इस वीडियोज में हम लेके आए हैं सौ के आसपास की संख्याओं का मल्टीप्लाई कैसे किया जाता है। तो यदि हमारे चैनल को अब तक आप सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को ज़रूर दबाएं ताकि मेरा हर एक अपडेट्स आपके पास पहुंचते रहे और वीडियोज को लास्ट तक ज़रूर देखें। अब देखिए, जैसे 105 से 103 में यदि मल्टीप्लाई करना है तो हम मल्टीप्लाई कैसे करेंगे। तो इसमें होता क्या है कि जब भी इस तरह के कोई संख्या आवे मल्टीप्लाई करना हो तो सबसे पहला काम आप ये करिएगा कि यहाँ पे जो नंबर आता है इसको हम लोग गुना करते हैं। तो ये कितना हो जाएगा, फाइव थ्री जा फिफ्टीन, पाँच तिहाई पंद्रह आ जाएगा। अब इसके बाद हम क्या करते हैं कि देखते हैं कि ऊपर वाला जो नंबर है सौ से कितना अधिक है और नीचे वाला जो नंबर है वो सौ से कितना अधिक है। और क्या किया जाता है कि दोनों जो माने संख्या अधिक है दोनों को सौ में हम जोड़ते हैं और जो रिजल्ट आता है उसको यहाँ पे पुट करेंगे, वही आपका आंसर हो जाएगा। यानी सौ में हम ऐड करेंगे फाइव को और थ्री को ऐड करेंगे, कितना हो जाएगा वन हंड्रेड एट और यही जो रिजल्ट आया सो आपका फाइनल आंसर हो गया। अब जैसे और कोई क्वेश्चन लेते हैं, जैसे 103 से मल्टीप्लाई करना हो 107 में, तो कैसे मल्टीप्लाई करेंगे, सो देखिए, तो इसको हम लोग लिखेंगे सीधे सात तिरका इक्कीस, ये हो जाएगा। और उसके बाद हम लोग लिखेंगे 100 से ऊपर वाला तीन अधिक है और 100 से नीचे वाला सात अधिक है ना, तो 100 में तीन को भी जोड़ेंगे और सात को भी जोड़ेंगे, तो 100 प्लस तीन प्लस सात कितना हो जाएगा 110। डायरेक्ट आप लिख दीजिए 110। ये जो रिजल्ट है ये आपका फाइनल आंसर है। आइए अगला एग्जाम्पल इस पर लेते हैं। जैसे 105 रहे और 100 कहीं 8 रहे, तो इसको हम लोग कैसे लिखेंगे, सो देखिए, तो इसको मल्टीप्लाई करने सीधे हो जाएगा आठ पच्चे चालीस, आठ पच्चे कितना होगा चालीस, और उसके बाद ऊपर वाला 100 से पाँच अधिक है और नीचे वाला 100 से आठ अधिक है, तो 100 में पाँच को भी जोड़ेंगे और आठ को भी जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा 105 और आठ मिलके 113। ये जो रिजल्ट है सो आपका फाइनल आंसर है। अब जैसे कोई एग्जांपल लेते हैं, जैसे 102 में मल्टीप्लाई करना है 106 से, तो हम कैसे मल्टीप्लाई करेंगे थोड़ा ध्यान दीजिएगा। एक सौ, एक सौ दो में 106 से तो कितना हो जाएगा दो छक बारह, दो छक कितना होगा बारह, और ऊपर वाला जो है 100 से दो अधिक है और नीचे वाला 100 से छः अधिक है, तो 102 माने 100 प्लस दो प्लस सिक्स है ना, तो 100 प्लस दो एक सौ दो और एक सौ दो और छः मिलके एक सौ आठ। ये जो रिजल्ट है सो आपका फाइनल आंसर है।